नमस्कार दोस्तों, waveguide लेक्चर सीरीज में आप सबका बहुत स्वागत है। इस video में हम circular waveguide की तीसरी तरह की डिफरेंट Numerical प्रॉब्लम्स को सोल्व करेंगे। A circular waveguide has a cut off frequency, जो कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है सेवन गीगाहर्ट्ज दे रखा है, in a dominant mode, indirectly dominant mode दे रखा है। Find the inside diameter of waveguide if it is filled with air filled, और दूसरा है inside dimension of waveguide if it is filled with a medium, epsilon r is equal to two point one, mu r is equal to one. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, यहाँ दो एक ही क्वेश्चंस में दो क्वेश्चंस छुपा छुपे हुए हैं, हम इनको सोल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा पार्ट वन है ये है कि हमारी जो एक circular waveguide है इसके अंदर एयर फील्ड मीडियम है, राइट, और इसका आपको इनर डायमीटर यानी ये पूरा का पूरा डायमीटर आपको पता करना है। तो जो डोमिनेंट मोड है ये हमें पता है, circular waveguide का जो डोमिनेंट मोड है वो होता क्या है, वो होता है टी ई वन वन। इसका मतलब क्या हुआ कि जो m की वैल्यू है वो भी वन है और n की वैल्यू भी आपकी वन है। ये अंडरस्टूड होता है, आपको दिया नहीं जाएगा। अगर डोमिनेंट मोड नहीं होता, कोई और मोड होता तो वो m और n की वैल्यू आपको जरूर देता। ठीक है जी। नेक्स्ट आपका क्या है कि जो कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है एफ सी वो आपको दे रखी है, that is seven gigahertz, right. क्योंकि आपका जो एयर मीडियम है, राइट, इस एयर मीडियम में जो वेलोसिटी है वो कितनी होती है, वेलोसिटी का फार्मूला होता है बच्चों one divided by mu into epsilon, right. लेकिन अगर फ्री स्पेस है तो म्यू म्यू नोट के बराबर होगा, एप्सिलॉन एप्सिलॉन नोट के बराबर होगा, और इस सब का कैलकुलेशन आपका स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होगा, और वो कितना होता है थ्री इंटू टेन की पावर टेन सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे है। लेकिन अभी हमें क्या चाहिए था, हमें चाहिए था कट, अ, जो था वो, अ, डायमीटर, राइट। अब कट ऑफ फ्रीक्वेंसी हमें पता है, तो जो कट ऑफ वेवलेंथ है वो भी निकाल सकता हूँ, किसके बराबर होगा, velocity divided by cut off frequency. Velocity क्या है, थ्री इंटू टेन की पावर टेन, और फ्रीक्वेंसी क्या है, cut off frequency divided by seven. तो जब आप इसको निकालोगे तो डेफिनेटली आपके पास जो कट ऑफ वेवलेंथ है वो मिलेगा फोर पॉइंट टू एट सेंटीमीटर। ये यहाँ से जरूरी जो रिजल्ट है वो आ चुका है। अब हम इसकी हेल्प से इनर डायमीटर निकाल पाएंगे। तो देखो, अगर आपको कट ऑफ वेवलेंथ पता करना है, राइट, और वो उसका जो फार्मूला होता है वो होता है two pi into A divided by P dash N into M, right. अब एन और एम दोनों वन वन है, ये वीडियो मैं हर बार रिमाइंड कराता हूं कि डोमिनेंट मोड है तो टी ई आपका वन वन होगा और P dash N M one और वन है तो इसका वैल्यू ये आएगा one point four eight one. तो यहां से ये वैल्यू लिख देंगे, this is two pi multiply A divided by P dash one one और उसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट एट फोर वन। तो लेमडा सी आपका आ चुका है, ए यहाँ से आपको स्मार्टली पता करना है तो कितना हुआ, this is equal to cross multiply कर दो आप, तो लेमडा सी कितना है four point two eight centimetre multiply one point eight four one divided by two into pi, pi कितना है थ्री पॉइंट वन फोर। तो यहाँ से बच्चों जो आपका ए आएगा वो कितना आएगा, ऑलमोस्ट वन पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर। अब ए तो आ गया, लेकिन निकालना क्या था, निकालना था इनर डायमीटर ऑफ वेवगाइड, यानी पूरा का पूरा डायमीटर। हमारे पास रेडियस आया है, डायमीटर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी डबल हाफ का डायमीटर होता है। तो ये जो डायमीटर है ये आपका आ चुका है, this is two times of A, और वो होगा बच्चों आपका two point five centimetre, right, two point five centimetre. तो पहला जो पार्ट है वो खत्म कर चुके हैं। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट में क्या कहता है, अगर आपके circular waveguide के अंदर एयर मीडियम ना होके कुछ डाइलेक्ट्रिक मीडियम है जिसका एप्सिलॉन आर टू पॉइंट वन है और म्यू आर आपका वन है, तो उस केस में आप इनर जो डायमीटर है वो निकाल के दिखाइए। तो डोमिनेंट मोड तो है ही, ये हमें पता ही है, एफ सी हमारा सेवन है ही, लेकिन जो वेलोसिटी है, अगर ये आपका डाइलेक्ट्रिक मीडियम है तो वेलोसिटी का फार्मूला होता है one divided by mu into epsilon under the root. इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड करेंगे तो क्या होगा, हम्म, this is mu naught into mu R and epsilon naught into epsilon R, right. और one upon under the root mu naught into epsilon naught speed of light के बराबर होगा, तो वो हो जाएगा थ्री इंटू टेन की power ten centimetre per second divided by, divided by क्या बनेगा, mu R into epsilon R, mu R one है, एप्सिलॉन आर टू पॉइंट वन है। तो यहाँ पे जहां यहाँ स्पीड ऑफ लाइट हमने यूज की थी, क्योंकि मीडियम एयर था, अब जो मीडियम है वो डाइलेक्ट्रिक है तो स्पीड ऑफ लाइट के बराबर नहीं होगा, अब वेलोसिटी ये आपको यूज करनी पड़ेगी। तो अब हम जो कट ऑफ वेवलेंथ है, अ, कट ऑफ वेवलेंथ है वो क्या होगा, वो होता है velocity in the medium divided by Cut off frequency. तो वेलोसिटी ऑफ द मीडियम हमें पता है थ्री इंटू टेन की power ten divided by two point one under the root. अब ये एफ सी जो है ये भी लिखोगे, this is equal to seven gigahertz, right. ये आपका जो वेवलेंथ है, कट ऑफ वेवलेंथ, ये आ चुका है। अब कट ऑफ वेवलेंथ आने के बाद आप इसका फार्मूला यूज कर लीजिए। So lambda C is equal to two pi A divided by P dash N into M. तो जो, अ, डोमिनेंट मोड है यहाँ से वन वन वैल्यू है एम और एन की, तो इसके रिलेटेड जो कांस्टेंट वैल्यू है ये तो सेम है। तो इसका मतलब यहाँ से अगर मैं ए वैल्यू निकालना चाहूँ तो क्या हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए। This is P dash N M multiply lambda C divided by two into pi, right. यहाँ से जो ए वैल्यू मिली वो फटाफट देख लीजिए। पी डैश वन वन ये वैल्यू होती है one point eight four one. Lambda C आपका आ चुका है थ्री इंटू टेन की पावर टेन, राइट। पूरा वैल्यू पुट कर लीजिए, under the root two point one multiply seven into ten की पावर नाइन, ये पूरा लैम्डा सी का एक्सप्रेशन यहाँ पुट कर लिया। और इसके बाद, इसके बाद डिवीजन में टू इंटू पाई, तो यहाँ पे टू इंटू पाई क्या था थ्री पॉइंट वन फोर, राइट। ये सारी की सारी वैल्यू आपकी यहाँ पे आ चुकी है। और अब आप यहाँ से ए निकाल लेंगे, जो भी आपका ए आएगा आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, लेकिन वो ए आपका आंसर नहीं है क्योंकि इनसाइड डायमेंशन हमें पता करना है। तो इनसाइड डायमेंशन मतलब इनडायरेक्टली उसने अंदर का डायमीटर पूछा है, तो हमें जो डायमीटर निकालना पड़ेगा वो डायमीटर यहाँ जो ए वैल्यू आएगी उसको टू से मल्टीप्लाई करोगे। तो यहाँ इस वीडियो में मैंने ये आंसर नहीं लिखा है, ये आप सबके लिए होमवर्क है। ए वैल्यू बताइए, कमेंट करिए, फिर डायमीटर का आप जो आंसर आएगा वो भी कमेंट करिए। इसी के साथ एक छोटा सा होमवर्क और है, आप चाहें तो इसके बाद जो फेज वेलोसिटी है वो भी निकाल लीजिए, ग्रुप वेलोसिटी भी निकाल लीजिए, और जो वेव इंपिडेंस है टी ई मोड का वो भी निकाल लीजिए। इसके जो फार्मूले हैं, जो इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं वो मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं। आप सबके लिए होमवर्क है, जितना हो सके ये सारी वैल्यूज निकाल के कमेंट सेक्शंस में जरूर डालिए। जिसका करेक्ट आंसर होगा मैं उस आंसर को जरूर एक्नॉलेज करूंगा। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.